तो आप ऐसे Bollywood Actors को तो जानते ही होंगे जिन्होंने Hollywood की मूवीज में भी काम किया है, लेकिन क्या आप ऐसे Hollywood Actors को जानते हो जो हमें Bollywood की मूवीज में भी नजर आ चुके हैं? अगर नहीं जानते हो तो भाई टेंशन मत लेना, तुम्हारा भाई जिंदा है अभी, मैं बताऊंगा तुम्हें। और Bollywood में सिर्फ Hollywood के छोटे मोटे एक्टर्स ने नहीं बल्कि बहुत ही जाने माने एक्टर्स ने काम किया है। अब देखो, मैंने इस वीडियो में शायद कुछ ऐसे एक्टर्स को मिस कर भी दिया होगा, इसलिए भाई अगर आप उन एक्टर्स के बारे में जानते हो तो कमेंट्स में बता देना ताकि और भी लोगों को पता चल सके। और इसी के साथ ही अपने पहले एक्टर की तरफ बढ़ते हैं जो है ब्रैंडन राउत। अब शायद आपने ब्रैंडन राउत को अभी तक नहीं पहचाना होगा क्योंकि आप इनको इनके नाम से ज्यादा इनके काम से जानते होंगे, क्योंकि भाई इन्होंने सुपरमैन रिटर्न्स मूवी में सुपरमैन का रोल प्ले किया था। वही सुपरमैन जिसने क्रैश होते हुए प्लेन को गले लगाकर रोका था और अपने पास आती हुई बुलेट को आंख मारकर। वैसे इस मूवी में वीएफएक्स पर बहुत ही ज्यादा पैसा खर्च किया गया है जो हमें दिखता भी है। ब्रैंडन राउत हमें Bollywood में नजर आए थे अक्षय कुमार के साथ कमबख्त इश्क मूवी में। वैसे कमबख्त इश्क मूवी में हमें और भी कई सारे जाने माने Hollywood Actors दिखे थे जिनके बारे में हम आगे बात करेंगे। जब मैंने कमबख्त इश्क देखी थी तब मुझे पता ही नहीं चला था कि इसमें सुपरमैन का रोल प्ले करने वाले एक्टर ब्रैंडन राउत भी हैं। खैर अब तो पता चल ही गया है। बेन किंग्सली, हाँ भाई कृष्णा पंडित भांजी यानी अपने पंडित जी भी Bollywood में नजर आ चुके हैं। इन्होंने तीन पत्ती मूवी में अमिताभ बच्चन के साथ खूब जुआ खेला था। ये मूवी मैंने देखी तो नहीं है और इसमें कुछ ज्यादा देखने लायक है भी नहीं। दरअसल ये मूवी रिलीज होते ही बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप हो गई थी और इसकी रेटिंग्स भी बहुत ही खराब हैं। ऊपर से इस मूवी की लेंथ तीन घंटे से भी ज्यादा है। वैसे ये मूवी मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इसमें हमने आयरन मैन थ्री में फेक मैंडरिन का रोल प्ले करने वाले एक्टर बेन किंग्सली को देखा था। टोबी स्टीफेंस, अब बहुत ही कम चांस है कि आप इस एक्टर के बारे में जानते होंगे, लेकिन इन्होंने भी Hollywood में Lost in Space, James Bond Die Another Day और हंटर किलर जैसी बहुत सारी मूवीज और वेब सीरीज में काम किया है। ये हमें Bollywood में नजर आए थे आमिर खान के साथ एक मूवी में जिसका नाम था मंगल पांडे the rising. अब ये अंग्रेज तो हैं ही और इन्होंने अंग्रेज का ही रोल प्ले किया था। टोबी स्टीफेंस एक काफी अच्छे और डिसेंट एक्टर हैं जो हमें मंगल पांडे मूवी में काफी बड़ी बड़ी मूछों के साथ नजर आए थे। खैर छोड़ो इनकी मूछों को, अब अपने अगले एक्टर की तरफ बढ़ते हैं, सिल्वेस्टर स्टेलोन। अब भाई इस एक्टर के बारे में मैं आपको क्या ही बताऊं, अगर आपने the creed, Rambo या दी एक्सपेंडेबल सीरीज देखी है तब तो आप इनके बारे में जरूर जानते होंगे, और अगर नहीं देखी है तो भाई आप कर क्या रहे हो यहाँ पर? पृथ्वी पर रहकर आप क्या साबित करना चाहते हो? आप इन तीनों सीरीज को बिना देखे अपने आप को एक मूवी फैन कैसे कह सकते हो? वैसे दरअसल मैंने इन तीनों मूवी सीरीज में से एक भी मूवी नहीं देखी है। खैर छोड़ो, लेट्स चेंज द टॉपिक. तो सिल्वेस्टर स्टेलोन हमें अक्षय कुमार के कमबख्त इश्क मूवी में नजर आए थे और भाई इस मूवी में सिल्वेस्टर स्टेलोन का सीन देखकर मुझे हंसी भी आ रही थी और रोना भी। दरअसल सिल्वेस्टर स्टेलोन का सीन कुछ ऐसा था कि उन्हें जाकर दो अबला नारियों को कुछ गुंडों से बचाना होता है, मतलब वही टिपिकल Bollywood ड्रामा। यार इन्होंने सिल्वेस्टर स्टेलोन को ऐसा सीन दिया था कि सही में मुझे उसे देखकर बहुत हंसी आ रही थी। मतलब इन्हें सोने का अंडा ही क्यों ना दे दो, लेकिन ये बनाएंगे ऑमलेट ही। वैसे मुझे नहीं लगता कि अब सिल्वेस्टर स्टेलोन दोबारा किसी Bollywood मूवी में एक्टिंग करने के लिए वापस आएंगे। गॉर्डन लियू, गॉर्डन लियो एक चाइनीज एक्टर और मार्शल आर्टिस्ट हैं। अगर गॉर्डन लियो की मूवीज की बात करें तो भाई चाइना में तो इनकी मूवीज भरी पड़ी हैं और Hollywood में भी इन्होंने बहुत सारी मूवीज में काम किया है। ये हमें किलबिल के दोनों ही पार्ट्स में नजर आए थे और हाँ, ये हमें अक्षय कुमार के साथ एक Bollywood मूवी में भी नजर आ चुके हैं, जिस मूवी का नाम था चांदनी चौक टू चाइना। और इस मूवी में गॉर्डन लियो ने एक विलेन का रोल प्ले किया था। इस मूवी में अक्षय कुमार ने सिद्धू नाम का एक कैरेक्टर प्ले किया था, जिसे पता चलता है कि वो किसी चाइनीज का वंशज है और फिर वो अपना दादा का बदला लेने के लिए और अपने लोगों को बचाने के लिए मार्शल आर्ट सीखता है और होजो से अपना बदला लेता है। वैसे इस मूवी में हमें एक दो और भी चाइनीज एक्टर नजर आए थे, पर उनमें से सबसे ज्यादा फेमस गॉर्डन लियो ही हैं, जिनके बारे में मैं आपको अभी बता चुका हूँ। सेरा थॉम्पसन। सेरा थॉम्पसन एक अमेरिकन एक्ट्रेस हैं और अगर आपको याद हो तो आपने इन्हें राजनीति फिल्म में देखा होगा। इस मूवी में सेरा ने रणबीर कपूर की अमेरिकन गर्लफ्रेंड का रोल प्ले किया था। राजनीति फिल्म में रणबीर कपूर ने एक पॉलिटिशियन के बेटे का रोल प्ले किया है जो इंडिया को छोड़कर अमेरिका में रहने के लिए चला जाता है, लेकिन जब उसकी फादर की डेथ हो जाती है तब उसे मजबूरी में पॉलिटिक्स ज्वाइन करना पड़ता है। और इस मूवी में अमेरिकन एक्ट्रेस सेरा थॉम्पसन भी थी। अगर सेरा थॉम्पसन की Hollywood मूवीज के बारे में बात करें तो उन्होंने बेबीसिटर वांटेड, क्रूल इंटेंशंस के दोनों पार्ट, ब्रूटल, ब्रोकन विंडोज और भी ऐसी कई सारी Hollywood मूवीज में काम किया है। वैसे ये एक्ट्रेस राजनीति के बाद फिलहाल अभी हमें और कोई भी Bollywood मूवी में नजर नहीं आई है। क्लाइव स्टैंडन। क्लाइव स्टैंडन को भी Bollywood में लाने वाले अक्षय कुमार ही हैं। मेरा मतलब ये अक्षय कुमार की फिल्म में ही सबसे पहले नजर आए थे और जिस Bollywood मूवी में क्लाइव स्टैंडन सबसे पहले नजर आए थे उस मूवी का नाम था नमस्ते चंदन, मेरा मतलब नमस्ते लंदन। नमस्ते लंदन को इंडिया में काफी पसंद किया गया था, जिस वजह से ये काफी अच्छी हिट मूवी साबित हुई। वैसे जब ये मूवी 2007 में रिलीज हुई थी तब क्लाइव स्टैंडन उतने फेमस नहीं थे जितने की अब हैं, क्योंकि अब वो वाइकिंग्स जैसी सीरीज में नजर आ चुके हैं और उनकी सीरीज टेकन को लोग बहुत ज्यादा पसंद करते हैं। इसके अलावा उन्होंने और भी कई सारी मूवीज और वेब सीरीज में काम किया है। Will Smith. Will Smith हमें स्टूडेंट ऑफ the year 2 में एक नचनिया के रोल में नजर आए थे। हाँ भाई, इनका बस इतना ही रोल था कि इन्हें स्टेज पे आकर दो चार ठुमके लगाने हैं और बस कहानी खत्म। अभी जैसा कि मैंने थोड़ी देर पहले कहा था कि इनके हाथ में अगर सोने का अंडा भी दोगे तब भी ये ऑमलेट ही बनाएंगे। अरे कितने अच्छे एक्टर को बुलाकर तुम्हें सिर्फ उससे ठुमके ही लगवाने थे, अगर एक नॉर्मल सा कैमियो ही शूट कर लेते तो क्या हो जाता, मगर नहीं, इन्हें तो Will Smith से ठुमके लगवाने थे। वैसे अगर आप नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं कि बागी 3 और स्टूडेंट ऑफ the year 2 मेरी फेवरेट मूवीज हैं। डेनिस रिचर्ड्स, और भाई ये भी अक्षय कुमार की फिल्म कमबख्त इश्क में नजर आई थी। इस मूवी में इन्होंने एक एक्ट्रेस का ही रोल प्ले किया था जो कि अक्षय कुमार की गर्लफ्रेंड रहती है। वैसे डेनिस रिचर्ड्स इतनी ज्यादा फेमस तो नहीं है, लेकिन फिर भी इन्होंने स्टारशिप ट्रूपर्स और स्केरी मूवी 3 जैसी कई सारी फिल्मों में काम किया है। कमबख्त इश्क मूवी में हमें सिर्फ एक दो नहीं बल्कि बहुत सारे Hollywood Actors नजर आए थे, जिसमें डेनिस रिचर्ड्स भी शामिल थी। तो ये थे Hollywood के बॉय एक्टर्स जो कि हमें Bollywood मूवीज में भी नजर आ चुके हैं। वैसे अपकमिंग RRR movie में भी बहुत सारे Hollywood Actors होने वाले हैं, लेकिन इनके बारे में हम तब बात करेंगे जब ये मूवी आ जाएगी। तो भाई आप किस एक्टर का नाम सुनकर सबसे ज्यादा सरप्राइज हुए हो हमें कमेंट्स में जरूर बता देना। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो यार एक लाइक they दो अपने भाई को। आपके दोस्त भी अगर इस टाइप की वीडियोस में इंटरेस्टेड हैं तो उन्हें ये वीडियो जरूर शेयर कर देना। और भाई मोस्ट इंपॉर्टेंट, इस टाइप की इंटरेस्टिंग मूवीज रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए Cine Mate को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।